दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज कुमार शर्मा एक बार फिर आजाद हिंद आवाज और खबर 24 दोनों के लिए। हाँ दोस्तों, गाना याद आ गया अचानक से, तेल के इस खेल में बिक जाएंगे भैया तेरे मेल में। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या कुर्बानी मांगी है भैया। सुना तो था कि भैया तेल बड़ा महंगा हो गया, तो पेट्रोल पर जो थे बड़ा आतंकवादी निकल आते थे, मतलब उठा करके सिलेंडर इलेंडर पिलेंडर साइकिल यात्रा शुरू हो जाती थी काफी मुख्यमंत्रियों की भारतीय जनता पार्टी के। लेकिन आजकल कोई नहीं दिखाई देता, आजकल लगता है सारे सोए हुए हैं किसी घांगरे में घुस करके। वाह वाह क्या बात कह दी, बात तो ऐसी कह दी कि बात का तोड़ नहीं निकलेगा और बात का जोड़ निकालने के लिए तोड़ निकालना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जो घोटाला हो रहा है उस घोटाले को खोलना भी जरूरी है। अदानी हालांकि उसके शेयर गिर रहे हैं और काफी ज्यादा उस पर मुकदमेबाजी अब होने लगी है। लोग ये प्रचारित कर रहे हैं कि मोदी जी की जो है आंखें तन गई हैं अदानी की तरफ। क्यों तन गई हैं, किस लिए तन गई हैं, इस बात का जवाब किसी के पास नहीं है। जवाब होगा भी क्यों, क्योंकि मोदी जी तो उनके साथ खुद शामिल हैं। अरे भैया अगर ना हो तो आप देख लीजिए, महंगाई हो गई है बेलगाम। अमर उजाला की हेडिंग है। अब इस महंगाई बेलगाम हो गई, इससे क्या मतलब है, क्या क्या मतलब निकलेंगे, इसी का तो हम खुलासा करेंगे आज आपके बीच। देखिए, पेट्रोल महंगा है सौ रुपए, लोग खरीद रहे हैं, देशभक्ति का प्रमाण दे रहे हैं। डीजल महंगा है, देशभक्ति का प्रमाण दे रहे हैं, हम टैक्स देंगे। देश का मतलब पेट्रोल जो है सात सौ रुपए लीटर होना चाहिए। भक्त जो हैं बड़ी विडंबना के साथ झेल रहे हैं उस बवासीर को, जिस बवासीर को वो साहिब माने बैठे हैं। खैर वो बवासीर है या बड़बोली तासीर है उसके बारे में तो नहीं कह सकते, लेकिन जो महंगाई बेलगाम हुई पेट्रोल पे तो खैर लोग टैक्स दे करके खुश हैं कि सरकार के खजाने में जा रहा है, लेकिन ये जो दो सौ रुपए का सरसों का तेल हो गया भैया, ये कहां से आया, कहां से हुई महंगाई? भैया देखो, किसानों के यहां खुद इंडस्ट्री होती है, सेल्फ इंडस्ट्री। ये मैं बता दूं आपको, आप सोचेंगे किसानों के यहां कैसे सेल्फ इंडस्ट्री होती है। देखिए भैया, गाय घर की, दूध घी दही घर का, गेहूं घर का, सब्जी घर की और सरसों का तेल भी घर का, तो उसे देश से कुछ खरीदना ही नहीं किसान को। तो अब किसान तो मंडी में जाता है, अपनी सरसों बेच करके आता है, उसका तेल निकलता है। सरसों का तेल कौन निकालता है? मिल निकालती है। अब यहां पर जो है दुगने दाम हो गए भैया सरसों के तेल जैसी चीज के। जो सरसों का तेल, मतलब सरसों के तेल में पूड़ियां कभी बनी नहीं, सरसों के तेल में कभी सब्जी बहुत ही गाहे बेगाहे बन गई तो बन गई। सरसों का तेल तो सिर्फ मालिश के काम आता था बॉडी की, जो थोड़ा सा बॉडी मजबूत हो जाए। लेकिन वो दो सौ रुपए का जब सरसों का तेल हो जाता है तब थोड़ा सा शक होने लगता है कि ये किसकी मतलब कुछ हिस्सेदारी तो नहीं, यार ड्रामा क्या है कि रिफाइंड का तेल दो सौ रुपए हो रहा है, बाकी का भी तेल जो है दुगना तिगना होता जा रहा है। ये गेम क्या है सरसों के तेल का? इस सरसों के तेल के गेम को समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा अदानी और रामदेव की साझेदारी को, जो सरसों के तेल को मतलब उलट पुलट करके देश के लोगों की जेब से पैसा निकाल रही है इस कोरोना काल में, जहां कोरोना काल में भाई वो काल दूसरा था, सत्तर साल वाली सरकार तो बेकार थी जिसने फ्री टीके लगवा दिए थे, अब तो टीके पैसे देकर लगवाने पड़ेंगे। इसीलिए सरसों के तेल पर महंगाई जो है ये देश हित में है, इसको देश हित में याद रखिएगा, क्योंकि देश हित में आप एक कुर्बानी देने जा रहे हैं। पेट्रोल पर कुर्बानी दी है तो सरसों के तेल पर भी अपने खाने पीने की कुर्बानी दीजिए। ये लिखा हुआ नहीं है, ये लिखना पड़ेगा आगे के, मतलब जो आगे इतिहास लिखा जाएगा आज का, तब हिंदुस्तान के लोगों की कुर्बानी को सलाम किया जाएगा। लेकिन इस कुर्बानी के पीछे किन किन लोगों का हाथ है, इसके बारे में बात करनी बहुत जरूरी है। और बात करनी इसलिए जरूरी है क्योंकि यहां कुछ ऐसा घोटाले का पर्दाफाश हो रहा है जो घोटाला वाकई में ऐसा है जिसको सुनोगे तो हाथ में जूता लेकर के अदानी अंबानी के एजेंटों के पीछे भागने लगोगे। ऐसे घोटाले का खुलासा होगा जिसमें आप किसान आंदोलन के समर्थन में बैठ जाओगे, क्योंकि जो किसान बोल रहे हैं वो गलत नहीं बोल रहे, क्योंकि जिस तरह का भाई साहब ने कांड किया है ना प्रधानमंत्री मोदी ने, लोग तो गाली दे रहे, बुड्ढा है मतलब धनेश्वर महतो भैया इतनी खरी खरी कहता है, प्रधानमंत्री मोदी जी को गालियां देता है दुनिया भर की। खैर वो गुस्से में बेचारा क्या करे। अब खेल क्या चल रहा है? खेल ये चल रहा है कि मुरैना, भिंड, ग्वालियर, धौलपुर, चंबल के इलाके जहां सरसों के तेल की सबसे अधिक मिले हैं मध्य प्रदेश में, मैं फिर बता रहा हूं, मध्य प्रदेश में सरसों के तेल की मिलें सबसे ज्यादा हैं मुरैना, भिंड, ग्वालियर, धौलपुर, चंबल के इलाके। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश में भी जो प्राइवेट सप्लायर्स हैं जहां सरसों पैदा होती है, ठीक है, वहां से सीधा तेल अदानी जी खरीद रहे हैं। अब अदानी जी खरीद रहे हैं तेल, जिस भी रेट में खरीद रहे हो तो बेचेंगे भी अपनी मर्जी से। तो मोदी जी ने पहले खुले तेल का व्यापार बैन कर दिया कि खुला तेल अब नहीं बिकेगा, केवल पैकिंग में बिकेगा। फिर जमाखोरी को भी छूट दे दी इन्होंने कानून बना करके। तो सेटिंग किसकी है? गरीब जनता के पेट पर चाकू किसने मारा? अपने वोटर के पीठ में चाकू किसने घोंपा? जाहिर है हमारे साथ, क्योंकि साहब को लगता है कि भारत की जनता बहुत सह सकती है। भाई रेलवे का बिकना मंजूर कर लेगी, पैसे बर्बाद हो जाए मंजूर कर लेगी, लंबी लंबी लाइनों में लग लेगी, उफ तक ना करेगी। कोरोना से उसके अपने मर जाएंगे, उफ ना करेगी। कोरोना से अपने मरने वालों को वो गंगा में बहा देंगे, लेकिन वो उफ ना करेंगे। कोरोना से मरने वालों के अंत्येष्टि पर रोक लगा दी जाएगी, लेकिन जनता उफ नहीं करेगी। हालांकि प्रधानमंत्री मोदी जी की रैलियों के बारे में उनके भक्त बड़े बड़े एक्सक्यूजेस देने लगते हैं, भाई अगर उन्होंने किया तो क्या किया, बाकी के लोगों ने भी किया था। लेकिन ये कहना भूल जाते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी क्या उन्हीं की तरह बेवकूफ थे, मतलब एक तरह से बेवकूफ बता देते हैं उन नेताओं की तरह जिन्होंने रैलियां की। मतलब सफाई भी दो तो कुछ इस तरह से दो ना कि जो पच जाए, मतलब ऐसी सफाई देते हैं कि हंसी आती है। और पढ़े लिखे लोग क्लब हाउस पर, स्पेस पर आजकल ये गंदगी फैलाने पर लगे हुए हैं, लेकिन सरसों के तेल पर कोई भक्त बात नहीं कर रहा। सरसों का तेल जो है शनि देव को चढ़ाया जाता है, भैया शनि शांत हो जाए, लेकिन यहां सरसों का तेल जो है अदानी के ऊपर चढ़ाया जा रहा है, ये कहकर के जय अदानी नमो नमः। अब शनिदेव अदानी हो गए और देश का सरसों का तेल अदानी को चढ़ाया जा रहा है, बाबा रामदेव को चढ़ाया जा रहा है। उस बाबा रामदेव को जो कल तक मारा मारा फिर रहा था, पता नहीं क्या क्या अनशन बोल रहा था, पता नहीं कुछ चढ़ गया था, दिमाग पागल हो गया था उसका, या इंसेफेलाइटिस हो गया था, या मानसिक संतुलन खो बैठा था। आपको क्या लगता है मानसिक संतुलन खोया था उसने? अब आप तय कीजिएगा। लेकिन ये सरसों का तेल का जो खेल है वो बिना प्रधानमंत्री के छूट के नहीं चल सकता था, और अगर ये चल रहा है तो ये बहुत ही सीरियस ऑफेंस है जिस पर जनता को खुद कार्रवाई करनी चाहिए और किसानों को, बड़ी मिलों को अपना तेल नहीं बेचना चाहिए और बड़ी मिलों के मालिकों को भी देश हित में अदानी को तेल देने से मना कर देना चाहिए। और मेरी उन पत्रकारों से भी हाथ जोड़ करके निवेदन है जो पत्रकार प्रिंट मीडिया का काम करते हैं, जो पत्रकार इस तरह की नॉलेज रखते हैं, हमारे पास सबूत भेजें, क्योंकि ये अभी केवल आरोप संतोष गुप्ता जी ने लगाए हैं जो ट्विटर पर एक्टिव हैं और उनका जो प्रोफाइल है वो इतना बड़ा नहीं है, बस मध्यम मार्ग सर्वोत्तम है। भूत संतोष के नाम से उनकी आईडी है। ये उन्हीं की आईडी का मैं यहाँ पर ट्वीट कोट कर रहा हूँ, जिसके आधार पर मैंने ये आशंका जाहिर की है कि इसमें बहुत बड़ी सेटिंग हो चुकी है, इसीलिए जो सस्ता मिलता था सरसों का तेल आज 200 के दाम पर मिल रहा है। शनिदेव को भी तेल चढ़ाना महंगा हो गया तो हिंदू धर्म की तो आस्था खत्म हो गई। अब शनिदेव को अब सरसों के तेल की जगह क्या चढ़ाएं, ये बताए ना कोई। अब सरसों का तेल मिलेगा नहीं तो क्या चढ़ाएं? 200 रुपये किलो का अगर सरसों का तेल शनिदेव को चढ़ाएंगे तो शनि शांत कैसे होगा? मुझे लगता है कि शनिदेव इनको सबक सिखाएंगे। दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो प्रस्तुति बताइएगा जरूर और शेयर करना मत भूलिएगा। खेल अदानी का, अंबानी का, साहिब की सेटिंग से महंगा हुआ तेल शनि पर चढ़ाना। दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।